पुर्ण स्वदेशी टेलीकॉम कंपनी बीसनल ने अपने ग्रहकों और आम लोगों से जोडने के लिए हिमाचल की ग्राम प्रधानों से वीडियो कॉनफरेंस की ग्राम प्रधानों को संभूधित करते हुए बीसनल के महाप्रबंधक मुबाई MC सिंग ने कहा कि बीसनल की पोहँच बहुत विस्तृत है और बीसनल की ग्रहक सेवा केंदर लगभग सभी चगाप उपलब्ध है उन्होंने बताय कि बीसनल ही एक ऐसा टेलीकॉम सेवा प्रधाता है जो ग्रहकों को किफायती प्लान प्रधान कर रहा है MC सिंग ने बताया कि COVID-19 के वज़ा से लोग घर में ही है जिसे देखते हुए बीसनल ने अपनी सिंग को घर पर ही पहुचाने की सुविधा प्रधान की है और बीसनल के योधा इस मुश्किल समय में भी सेवा को बनाय रखने के लिए निरंतर प्रयासरत है उन्होंने कहा कि बीसनल सभी क्राम प्रधानों को वटसेप के माध्यम से समय समय पर बीसनल के टैरिफ प्लान सेवाओं एवं जानकारी प्रधान करेगा उन्होंने कहा कि भारत सरकार्नी क्राम पंचायत को आग्म निर्भर बनाने के लिए काफी योचनाय आरंभकी है इन सभी उजनाओं की क्रियानवेन और रिपोर्टिंग के लिए इंटरनेट के इस्तेमाल को बढ़ावा मिल रहा है और BSNL देश की आमचंता को इंटरनेट प्रतान करने के लिए और डिजिटल डिवाइट को कम करने के लिए प्रतिवत है उन्होंने सभी ग्राम पंचायतों से अगरह किया है कि BSNL की सेवाओं की जानकारी सभी गाउंवालों को प्रतान करें और पूर्ण स्वदेशी टेलिकॉम कमपनी BSNL की सेवाओं के इस्तेमाल को पढ़ावा दें हम पूरे हिमाचल में जो डिफरेंट जिलेज हैं उनके कुछ सेलेक्टिट ग्राम प्रधान जो हैं उनके साथ आज हम वीडियो कॉन्फरेंसिंग करने हैं इसका ये देश है कि हिमाचल में आप देखिए कि 89% लोग गाउं में रहते हैं और आज की रेट में करोना जब ये फैलवा है तो जो ग्राम प्रधाने उनके उपर बहुत जुम्मेदारी आ गई है क्योंकि ग्राम प्रधाने को स्टेट गौर्णमें ने काफी पावड़ दी भी है कि कुरंटाइन जिन लोगों को किया गया होम तो उनकी जुम्मेदारी है कि भृबहही रहें तो BSL की इस करोना के टाइम में ये जुम्मेदारी बनती है कि वहाँ पर जो सिचनल है मॉइल का हो, लेंड नाइन का हो वो अच्छी तरह चले और जो मॉइल का है उसकी स्पीड अच्छी होनी चागे है क्योंकि कम्मुनिकेशन रहेगा तो इनको गाओंवालों को बाकिसों करोना से पिडित हैं यह जो मैनेज कर रहे हैं यह डॉक्क्टर से यह स्टेट गवर्न girlאל Toyota ऑफे उनको इसी रहेगा क्योंकि कम्मुनिकेशन जब कोई डेटा भेज ना है किसी से बात करनी है तो आज यही उद्देशम पूरे हमाचल में प्रदानों से बात करके उनकी जो समस्या हैं, जो सुजाब हैं, उनको आज हम उनको देखेंगे किस तरह उनकी प्रावलम को दूर किया जा सकता है, और आप देखिए कि पूरे इंडिया में 65% लोग गाउं में ही रहते हैं, तो ह आप देखिए के लिए बहुत अच्छा है।